दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Profit and Loss के क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीखेंगे। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप Profit and Loss के क्वेश्चंस को आसानी से सेकंडों में सॉल्व कर लेंगे, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा। तो मेरा नाम है सुमित और आप देख रहे हो डियर trick. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों Profit and Loss के क्वेश्चंस को आप फॉर्मूले की मदद से आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों इसके लिए आपको बहुत सारे फॉर्मूले याद करने पड़ेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग Profit and Loss के क्वेश्चंस को फॉर्मूले की मदद से नहीं बल्कि परसेंटेज की मदद से सॉल्व करना सीखेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, आज हम लोग Profit and Loss के क्वेश्चंस को फॉर्मूले की मदद से नहीं बल्कि परसेंटेज की मदद से सॉल्व करना सीखेंगे। इसके लिए दोस्तों आपका परसेंटेज का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए। अगर आपका परसेंटेज का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर नहीं है तो ऊपर आई बटन पे आपको वीडियोस मिल जाएंगी, उन वीडियोस को आप देखिए ताकि आपका परसेंटेज का कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो सके। उसके बाद आप इन क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। हमने यहाँ पे एक सिंपल सा क्वेश्चन लिया है, आगे दोस्तों हम लोग डिफिकल्ट क्वेश्चन को भी करेंगे। दोस्तों क्वेश्चन में कह रहा है कि अस्सी रुपए की किसी वस्तु को सौ रुपये पर बेचने पर लाभ प्रतिशत क्या होगा। आपने कोई एक वस्तु अस्सी रुपये में खरीदा है, उसे जब आप सौ रुपये में बेचेंगे तो आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट होगा, यही आपको निकालना है। अब दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कि जब भी आप Profit and Loss के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, जब भी आप लाभ हानि के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, तो क्वेश्चन में जो आपको कॉस्ट प्राइस दिया होगा, कॉस्ट प्राइस मतलब आपका जो क्रय मूल्य होगा उसे आपको हमेशा हंड्रेड परसेंट मानना है। ठीक है, इस बात को दोस्तों आप एकदम गांठ बांध लीजिए कि Profit and Loss के क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय उसमें जो कॉस्ट प्राइस होगा, उसमें जो क्रय मूल्य होगा, उसे आप हमेशा हंड्रेड परसेंट मानेंगे। क्लियर है, आपका क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे कॉस्ट प्राइस कितना है, यहाँ पे कॉस्ट प्राइस है अस्सी रुपया। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि हंड्रेड परसेंट बराबर कितना होगा, हंड्रेड परसेंट बराबर होगा अस्सी। क्लियर है। उसके साथ साथ दोस्तों अस्सी रुपये का सामान आपने सौ रुपये में बेचा तो आपको प्रॉफिट कितने रुपये का हुआ है, बीस रुपया का हुआ है। और आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है कि आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, तो जब हंड्रेड परसेंट बराबर अस्सी है तो कितना परसेंट बराबर बीस होगा, ये अगर आप निकाल लें तो आपको ये पता चल जाएगा कि आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ। ठीक है, इसे सॉल्व करना बहुत ही आसान है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा दोस्तों अस्सी एक्स इक्वल टू हंड्रेड मल्टीप्लाई ट्वेंटी। इधर दोस्तों ये अस्सी गुना में है, बराबर के उधर जाएगा तो ये बटा में आ जाएगा। ठीक है, अस्सी से ये कट जाएगा दोस्तों चार बार में, ये कट जाएगा आपका पच्चीस बार में। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि आपको कितने परसेंट का प्रॉफिट हुआ, तो पच्चीस प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ। उसके साथ साथ दोस्तों इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट बराबर कितना है, हंड्रेड परसेंट बराबर है अस्सी। आपने कितना में सेल किया गुड्स को, आपने सेल किया है सौ रुपया में। ठीक है, यहाँ पे हम एक्स डाल देते हैं और इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। ये हो जाएगा दोस्तों।
अस्सी x equal to hundred multiply hundred divided by eighty. Clear है? इसे सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा बीस पच्चीस सौ, बीस चौके अस्सी, चार से इसे कैंसिल करेंगे, ये पच्चीस बार में कटेगा तो पच्चीस पच्चीस कितना होगा, एक सौ पच्चीस। इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि ये जो अस्सी है ये कितना है, हंड्रेड परसेंट है, और ये जो सौ है ये कितना प्रतिशत है, तो ये दोस्तों एक सौ पच्चीस प्रतिशत है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको कितने प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ, तो पच्चीस प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ। तो इस तरह से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ताकि आपका कंसेप्ट और अच्छे से क्लियर हो सके। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है कि किसी वस्तु को नौ सौ पचास रुपये में खरीदा जाता है तथा उसे सात सौ साठ रुपये में बेच दिया जाता है, तो प्रतिशत हानि कितनी होगी ये आपको निकालना है। ठीक है, किसी वस्तु को आपने कितने में खरीदा है, नौ सौ पचास रुपया में, और उसे आपने बेचा कितना में है, सात सौ साठ रुपया में। आपको बताना है कि आपको कितने परसेंट का लॉस हुआ है। तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं कि कितने रुपए का हानि हुआ है। तो यहाँ पर डिफरेंस आ जाएगा दोस्तों एक सौ नब्बे रुपया का। ठीक है, एक सौ नब्बे रुपया का आपको हानि हुआ है। कॉस्ट प्राइस आपको दिया हुआ है नौ सौ पचास और सेलिंग प्राइस आपको दिया हुआ है सात सौ साठ। क्लियर है? तो कॉस्ट प्राइस को हमेशा हम क्या मानते हैं, हंड्रेड परसेंट मानते हैं। तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना होगा, हंड्रेड परसेंट बराबर हो जाएगा नौ सौ पचास। ठीक है, अब आपको निकालना है कि लॉस जो हुआ है आपको वो कितने परसेंट का हुआ है। तो लॉस कितने का हुआ है, एक सौ नब्बे रुपया का। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक्स डालेंगे और इसे सॉल्व करेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा दोस्तों नौ सौ पचास एक्स बराबर सौ गुने एक सौ नब्बे। क्लियर है, एक्स इक्वल टू सौ गुने एक सौ नब्बे बटा नौ सौ पचास। इसे हम काटेंगे तो उन्नीस पच्चीस पंचानवे पाँच बार में कट जाएगा, पाँच से इसे काटेंगे तो बीस बार में कट जाएगा। यानी दोस्तों कितने परसेंट का लॉस हुआ है, तो बीस परसेंट का लॉस हुआ है। क्लियर है? तो इस तरह से आप क्वेश्चंस को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आपका जो कॉस्ट प्राइस होगा उसे आपको हमेशा हंड्रेड परसेंट मानना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन को आप इस इक्वेशन में लाइए और आसानी से आंसर निकाल लेंगे आप। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है कि यदि 10 प्रतिशत की हानि पर कोई वस्तु 720 रुपये में बेच दी जाती है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। क्वेश्चन में क्या करा दोस्तों कि कोई एक वस्तु है जिसे आपने 10 प्रतिशत की हानि पर बेच दिया। मान लेते हैं दोस्तों कि कॉस्ट प्राइस जो है वो है 100 परसेंट, ठीक है, और आपने क्या किया दोस्तों, 10 प्रतिशत की हानि पर बेचा, यानी कि इसमें से हम 10 प्रतिशत घटा लेंगे तो कितना आएगा, 90 प्रतिशत। ठीक है, यानी कि उस वस्तु को आपने 90 प्रतिशत पे सेल किया। जब आपने उस वस्तु को 90 प्रतिशत पे सेल किया तो कितने में सेल किया, आपने उसे 720 रुपया में सेल किया, यानी कि 90 प्रतिशत बराबर कितना है, 720 रुपया है। क्लियर है? अब क्वेश्चन में दोस्तों आपसे पूछ रहा है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस पूछ रहा है, कॉस्ट प्राइस मतलब 100 परसेंट पूछ रहा है। तो 90 प्रतिशत बराबर कितना है, 720। आपको निकालना है कि 100 प्रतिशत बराबर कितना होगा। क्लियर है? इसे सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा nineteen x equal to seven twenty into hundred, या फिर x equal to seven twenty into hundred divided by ninety. ठीक है, ये कट जाएगा नौ टे बहत्तर आठ बार में, यानी दोस्तों इसका आंसर आएगा एट हंड्रेड। यानी इस वस्तु का कॉस्ट प्राइस कितना था, तो आठ सौ रुपया था। बहुत ही सिंपल है दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करना। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि कॉस्ट प्राइस को हमेशा हंड्रेड परसेंट मानना है और जो आपको क्वेश्चन कर रहा है उस हिसाब से आपको ये इक्वेशन तैयार करना है। ठीक है, आपका आंसर फटाक से आ जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दोस्तों चौथा क्वेश्चन है कि राम ने एक घड़ी पाँच सौ रुपये में खरीदी और बीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दी, तो विक्रय मूल्य बताइए। ठीक है, राम ने एक घड़ी खरीदी है कितने में, पाँच सौ रुपया में, यानी कि कॉस्ट प्राइस कितना है, पाँच सौ रुपया है। और उसने क्या किया दोस्तों कि बीस प्रतिशत के लाभ पर उसे बेच दिया। तो आपको बताना है कि इसका विक्रय मूल्य कितना होगा। दोस्तों कॉस्ट प्राइस हम हमेशा कितना मानते हैं, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट बराबर कितना दिया हुआ है, पाँच सौ रुपया। क्लियर है। अब दोस्तों इसने क्या किया कि 20 प्रतिशत की लाभ पर उस घड़ी को उसने बेच दिया, यानी कि 120 प्रतिशत पे इसने इस घड़ी को बेच दिया। ठीक है, तो क्वेश्चन में दोस्तों आपसे पूछ रहा है कि विक्रय मूल्य बताइए, यानी कि अगर हम पता कर लें कि ये जो 120 प्रतिशत है वो कितने के बराबर है तो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा दोस्तों hundred x equal to five hundred into one twenty and x equal to five hundred into one twenty divided by hundred. ठीक है, ये हंड्रेड से ये पांच बार में कट जाएगा, बारह पच्चीस साठ, यानी कि उस घड़ी का विक्रय मूल्य कितना था, छः सौ रुपया था। देखा आप लोगों ने कितना सिंपल trick है, इस तरह से आप सारे क्वेश्चंस को सेकेंडों में सॉल्व कर पाएंगे। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप ध्यान से समझिएगा। दोस्तों पांचवा क्वेश्चन है कि एक वस्तु को 450 रुपए में बेचने पर दुकानदार को 25 प्रतिशत की हानि होती है, वह इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे 25 प्रतिशत का लाभ हो। तो आइए दोस्तों देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। दोस्तों क्वेश्चन में कहना है कि एक वस्तु को 450 रुपए में बेचने पर दुकानदार को 25 प्रतिशत की हानि होती है। मान लेते हैं दोस्तों कि कॉस्ट प्राइस जो है वो है 100 प्रतिशत। ठीक है, दुकानदार क्या कर रहा है, 25 प्रतिशत की हानि पर उस वस्तु को बेच रहा है, यानी दोस्तों 75 प्रतिशत बराबर आपको दिया हुआ है 450 रुपया। ठीक है, 25 प्रतिशत की हानि पर बेच रहा है, यानी कि 75 प्रतिशत पर बेच रहा है, तो कितने में बेच रहा है, 450 रुपया में। इसका मतलब ये हुआ कि 75 प्रतिशत बराबर आपको 450 रुपया दिया हुआ है। क्लियर है। उसके साथ साथ दोस्तों क्वेश्चन में आगे कहना है कि वो इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे 25 प्रतिशत का लाभ हो। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस कितना है दोस्तों, 100 प्रतिशत। ठीक है, उसको लाभ चाहिए कितने का, 25 प्रतिशत का, तो इसमें हम जोड़ देंगे 25 प्रतिशत, यानी कि आपको निकालना है कि 125 प्रतिशत बराबर कितना होगा। तो 75 प्रतिशत बराबर आपको पता है कि 450 होगा, आपको निकालना है कि 125 प्रतिशत बराबर क्या होगा। इसे सॉल्व करेंगे आपका आंसर आ जाएगा। ये होगा दोस्तों seventy five x equal to four hundred fifty multiply one twenty five And x equal to 450 multiply 125 divided by 75। ठीक है, ये दोस्तों आपका कट जाएगा पच्चीस तिहाई पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और तीन से ये कट जाएगा आपका एक सौ पचास बार में, तो पंद्रह पच्चीस सात सौ पचास। यानी दोस्तों अगर वो इस वस्तु को सात सौ पचास रुपये में सेल करता है तो उसे पच्चीस प्रतिशत का प्रॉफिट होगा। क्लियर है दोस्तों? Profit and Loss के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ इतना ध्यान रखना है कि आपको कॉस्ट प्राइस हमेशा हंड्रेड परसेंट मानना है, ठीक है, और क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन को पढ़ने के बाद उस क्वेश्चन को इस इक्वेशन में लाना है। अगर आप इस इक्वेशन में क्वेश्चन को ले आते हैं तो आप आसानी से आंसर निकाल सकते हैं। सिर्फ आपको इन दो बातों को ध्यान में रखना है। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम इससे भी डिफिकल्ट क्वेश्चंस को सॉल्व करना सीखेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching. Vande Mataram.